मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी ज्योतिष में विश्वास रखने वाले दर्शकों, मैं बात कर रहा हूं आपका हम सबका वर्ष 2018 कैसा जाएगा। तुला राशि पर आज बात करेंगे और जानते हैं सबसे पहले कि तुला राशि में पॉजिटिव पॉइंट क्या होते हैं, उन लोगों के अंदर ऐसी कौन सी क्वालिटी होती है जिससे वो लोग जीवन बेहतर जी पाते हैं। कारण क्या है? क्योंकि इस राशि के लॉर्ड बनते हैं शुक्र। शुक्र को हमारे ज्योतिष में हाई थिंकिंग और जो एक लग्जरी जीवन होता है, उच्च रहन सहन, बाहरी दिखावा भी होता है, ऊपरी तड़क भड़क भी होती है, अत्यधिक सफाई पसंद लोग होते हैं। इस राशि से जुड़े हुए लोग इंसान सफाई पर विशेष ध्यान देते हैं। कपड़े, जूते, बेल्ट, परफ्यूम और खुशनुमा वातावरण, लग्जरी कार, लग्जरी फूड और फाइन डाइनिंग में जो डिनर, लंच करना, घूमना फिरना, तीर्थाटन करना, विदेश यात्राएं करना और अच्छी से अच्छी जिंदगी कैसे जी जाए उस और वो जरूर ध्यान देते हैं। ऐसे मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है जिनके पास इतने कपड़े होते हैं कि दूसरे कपड़े का नंबर कभी नहीं आता है। ऐसे भी लोग हैं जिनके पास 500 से ज़्यादा जोड़ी जूते हैं। सोचने में, सुनने में बड़ा अजीब लगता है कि रखते कहाँ होंगे, लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं दुनिया में तो घर को अति आधुनिक ढंग से सजाने का काम करते हैं, बहुत खुशनुमा जीवन जीते हैं। अब ऐसा नहीं है कि उनके अंदर सिर्फ अच्छी बातें ही होती है, पॉजिटिव पॉइंट ही होते हैं, कुछ नेगेटिव पॉइंट को अगर वो लोग समझ ले और दूर कर ले तो मजा आ जाए। इनमें आलस्य की प्रवृत्ति होने के कारण ये आज के काम को कल टालने की कोशिश करते हैं या फिर ये सोचते रहते हैं ये काम अपने आप ही हो जाए तो ठीक है। इसी कारण ये लोग आलस्य के चलते कई अपने जिंदगी में हाथ आई चीजें खो बैठते हैं। ऐसी सिचुएशन इनके प्रगति में बाधा पहुंचाती है। ऐसे लोग लोगों को दिखाने के चक्कर में कर्ज लेकर भी एक खुशनुमा जीवन जीने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोग दिखावा पसंद बहुत ज़्यादा होते हैं, जिस वजह से पैसा बचा नहीं पाते हैं। खर्चे इनके बहुत ज़्यादा होते हैं और तकरीबन 60% खर्चा इनकी ज़िंदगी में बेफिजूल का होता है, जिससे दिखावा भी पूरा नहीं होता है और ना उनकी ज़रूरतें पूरी हो पाती है और वो पैसा वेस्ट हो जाता है। फायदा होता है तो सिर्फ दुकानदार का। अब बात करते हैं कि 2018 में तुला राशि वाले लोगों के लिए बिजनेस का हाल कैसा रहेगा। देखिए, सबसे बढ़िया तो शुरुआती परिजात योग से होने वाली है, यानी बिजनेस के लिए तो परफेक्ट टाइम हो सकता है। फरवरी से अप्रैल का महीना ठीक ठाक जाएगा, लेकिन 2 मई से 6 नवंबर तक मंगल की चौथी दृष्टि, ये देखिए 11 अक्टूबर तक गुरु की सातवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर होने से आप व्यवसाय में तरक्की जरूर प्राप्त कर पाएंगे। अब देखिए कि कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि जब हमारे जिंदगी में तरक्की लिखी है तो फिर कर्म करने की जरूरत ही नहीं है, लेकिन क्या पता भगवान ने यह लिख दिया हो कि दोस्त तुम ये ये मेहनत करोगे तो तुम्हें ये ये चीजें मिलेगी। यानी जिंदगी में आप लोग इस गुरु मंत्र को पहचान लीजिए कि जो हम चाहते हैं उसको ध्यान में रखिए, उसके अनुसार कर्म करिए, वैसी या उससे थोड़ी कमजोरी लेकिन चीजें मिलेगी जरूर आपको, ये याद रखिएगा।
यह साल आपके लिए मुनाफा देने वाला कहा जा सकता है, क्योंकि ना तो साढ़े साती है ना ढैया है। तुला राशि में देवताओं के गुरु बृहस्पति आशीर्वाद दे रहे हैं, तो आपके करियर में कई अहम बदलाव होने वाले हैं और पैसों की आवक अच्छी खासी बनी रहेगी। स-, और साथ में तुला राशि में देवताओं के गुरु बृहस्पति बने हुए हैं, तो ये बृहस्पति 11 अक्टूबर तक व्यापार भाव को भी देखेंगे, भाग्य स्थान को भी देख रहे हैं, पंचम स्थान को देख रहे हैं। तो सच्ची लगन और एक आत्मविश्वास, खुद पर विश्वास करके, हाँ मैं इस संकल्प के साथ आगे बढ़ूंगा कि मैं अपने लक्ष्य को प्राप्त करके रहूंगा। आप देखेंगे 2018 जब खत्म होगा तो एक अलग ही उत्साह होगा, जिंदगी के सपने काफी हद तक पूरे हो चुके होंगे। इस साल आय के नए नए स्रोत मिलने के योग बन रहे हैं। आप वासुदेव कुटुंबकम, यानी आप ये मत सोचिए कि एक शहर, एक मोहल्ला, यही हमें बिजनेस करना, नहीं, हम अपने बिजनेस की स्किल को बढ़ाएंगे, अच्छी किताबें पढ़ेंगे, मैनेजमेंट की कला को हम सीखेंगे ताकि हम दूसरे राज्य में, दूसरे देश में और अलग-अलग जगह पर बिजनेस कर सकें। विदेश यात्राएं होने की संभावना है। आप कला, अभिनय, डिजाइनिंग, फैशन, आर्किटेक्ट, वास्तु कलाकार, वास्तुशिल्प के लोग जो हैं, वास्तुकला को जानने वाले लोग हैं, प्रिंटिंग, मीडिया, कॉस्मेटिक्स या किसी लग्जरी से जुड़े हुए बिजनेस से जुड़े हुए हैं, फूड एंड बेवरेज हो, होटल हो, रेस्टोरेंट हो, मोटेल हो, तो ये समझ लीजिए कि यह साल आपके लिए बहुत अच्छा गुजरेगा। कुछ नए काम आपको मिलने वाले हैं, तो आंखें खुली रखिए, पूरी मेहनत करिए, नए नए लोगों से संपर्क में रहिए, मजा आएगा आपको। अब बात करते हैं उन लोगों की जो लोग नौकरी कर रहे हैं। देखिए, शुरुआत परिजात योग से हो रही है। यहां पर शुरुआत में ही आप जनवरी से लेकर मार्च महीने के बीच में नई जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप तुला राशि के लोग अगर किसी भी प्रकार से साउथ और महाराष्ट्र की तरफ अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आप किसी और कंट्री में हैं तो वहां से आप साउथ की तरफ और ईस्ट की तरफ जॉब लेने की कोशिश करिए, आपको रिजल्ट मिल जाएंगे। दूसरा, मध्यान्ह यानी अप्रैल से लेकर जुलाई तक का महीना ठीक नहीं जाएगा। उस टाइम पीरियड में जॉब को मेंटेन करने की कोशिश करनी, वरना जॉब जा भी सकती है। लेकिन 16 अक्टूबर से देवताओं के गुरु बृहस्पति की कर्म भाव पर दृष्टि होने से पदोन्नति यानी ट्रांसफर के साथ प्रमो, प्रमोशन होना, नई जॉब मिलना, सैलरी बढ़ जाना, आपकी मेहनत का फल आपको मिलने लगेगा। सैलरी का जो काफ़ी हद तक हिस्सा आपकी अच्छी चीज़ों में खर्च होगा, सीनियर्स की तारीफ आपको मिलेगी, वो भी आपके काम में मदद करेंगे। आप ये सोचना बंद कर दीजिए कि कहीं मुझे नौकरी से निकाल तो नहीं देंगे। अपनी काबिलियत को पहचान कर इतनी मेहनत करिए कि आपकी स्किल डेवलप हो सके, जिससे आपके बॉस ये सोचने पर मजबूर हो जाए कि ये कहीं मुझे छोड़कर तो नहीं चला जाएगा। अपनी काबिलियत को पहचानना है। और जॉब चली भी गई दोस्त, तो आपकी स्किल, क्वालिटी, पढ़ाई लिखाई, आपके डिग्रीज, आपके इंटेलिजेंस, बाबा आपका आशीर्वाद, गुरुजनों का आशीर्वाद थोड़ी जाएगा, वो सब आपके साथ रहेगा और बेहतर जॉब मिलेगी। बेहद ही कम समय में हुई प्रगति से कुछ लोग आपके जलन के भी शिकार होंगे।
आपकी सफलता में या सफलता से आपके साथ काम करने वाले लोग ईर्ष्या करेंगे और करने भी चाहिए, क्योंकि उनको चीज़ समय पर नहीं मिली तो वो भी तो दुखी हो सकते हैं, लेकिन उनके प्रति भी हमें अच्छा व्यवहार रखना है। लेकिन आपका ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपने काम पर होना चाहिए। आपकी वाणी पर आपका कंट्रोल होना चाहिए, क्योंकि विवाद होने पर आपकी नौकरी जा सकती है और दूसरों की पंचायती पड़पच में पड़ने से आपको नुकसान होगा। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो अपने राज किसी से मत बताइए और कोशिश करिए कि विवाद से बचें, अन्यथा आपको आ, कोई ऐसी तकलीफ भी हो सकती है जिससे विभागीय कार्रवाई हो जाए और आपको सस्पेंड भी होना पड़े। समझदारी से चलना पड़ेगा। अब बात करते हैं तुला राशि के फाइनेंशियल पोजीशन 2018 में ओवरऑल कैसी रहेगी। देखिए, ओवरऑल तो ठीक है, लेकिन 2 मई से 6 नवंबर तक मंगल की लाभ भाव पर दृष्टि प्रॉफिट हाउस पर होने से इस साल तुला राशि वाले जातकों के पास पैसा की कमी नहीं रहेगी। अब आपका कोई एक दो महीना गुजर गया मान लीजिए खराब, अरे श्रीमाली जी ने तो कहा था पैसे की कोई कमी नहीं रहेगी, लेकिन आप देखोगे कि काम डिले हो रहा है, डिस्टर्ब कर रहा है लास्ट मोमेंट तक, लेकिन काम जरूर पूरे हो जाएंगे। दूसरे शब्दों में कहें तो पैसों के कारण आपका कोई काम नहीं रुकेगा। कोशिश ऐसी करिए कि ऐसा इन्वेस्टमेंट, ऐसी प्लानिंग करिए, ऐसी सेविंग करिए, ऐसे अपने फाइनेंशियल पोर्टफोलियो को मैनेज करिए ताकि आपको तकलीफें कम से कम आए। आर्थिक मामलों में आप कुछ पॉजिटिव बदलाव ही देखेंगे। इस दौरान आप अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करते हुए अपनी बुनियादी ज़रूरतों के साथ साथ अपने ख्याल और ख्वाबों को भी पूरा कर पाएंगे इस साल, चाहे वो नई गाड़ी हो, मकान लेना हो, ट्रैवल करना हो, पत्नी को अच्छे गहने दिलाने हो। इस अवधि में आप पुराने कर्ज से भी काफ़ी हद तक उभर पाएंगे। जनवरी से मार्च तक की अवधि में आपकी कमाई में अप्रत्याशित वृद्धि भी देखी जा रही है। अब बात करते हैं कि तुला राशि वाले लोगों की फैमिली लाइफ और फ्रेंड्स के हाल कैसे रहेंगे, जैसे पति पत्नी, बच्चों के साथ, दोस्तों के साथ आपके रिलेशन कैसे रहेंगे। देखिए, शनि की तीसरी दृष्टि फिफ्थ हाउस पर होने से मिले जुले फल प्रतिपादित होंगे। आपको बच्चों की तरफ ज्यादा ध्यान देना चाहिए। जैसे मैं कई बार कहता हूं कि बच्चों को अच्छी स्कूल में एडमिशन दिलाना ही काफी नहीं है। जैसे एक बिजनेसमैन अपने बिजनेस में जाता है, ध्यान देता है तो उसे मुनाफा होता है, वैसे ही बच्चों पर ध्यान दीजिए, वो क्या पढ़ाई कर रहे हैं, उनके साथ बैठिए, उनकी बातों को सुनिए, समझिए। बच्चों को हमेशा समझाना ही ठीक नहीं होता है, उन्हें समझना भी बेहद ज़रूरी होता है। साल की शुरुआत आप जोश और उत्साह के साथ देखेंगे। साथ ही इस दौरान बच्चों से सकारात्मक ऊर्जा आपको मिलेगी। आप पति पत्नी के बीच में 3 बार कम से कम बड़ा झगड़ा भी होगा, जिस वजह से दोनों में से किसी एक को मानसिक और शारीरिक कष्ट भी हो सकता है। झगड़ों से मिलता कुछ नहीं है। जो झगड़े करते हैं उनका खुद का जितना नुकसान होता है दूसरा किसी का नहीं होता है। दूसरे शब्दों में कहें तो आप जैसा चाहते हैं बनना वैसे कर्म करना शुरू कर दीजिए, आपको बहुत हैप्पीनेस मिलने वाली है। आपके लिए ज़रूरी है कि अपने क्रोध पर कंट्रोल करें और बोलने से पहले शब्दों को तोल मोल के विचार करना ज़रूरी है। अगर आप गृहस्थ जीवन को आनंद नहीं ले पा रहे हैं तो शुक्र की आराधना आपको करनी चाहिए। दूसरे की बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए। जब भी आपके ऑफिस में ज़रूरत नहीं है, दुकान में ज़रूरत नहीं है, कहीं आपकी ज़रूरत नहीं है, फालतू आप बैठे हैं तो पत्नी के साथ, बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करिए, क्योंकि मज़ा वाकई में सिर्फ परिवार के साथ आता है।
बढ़ते आगे और बात करते हैं कि आपके रिलेशनशिप 2018 में कैसे रहेंगे। यानी कि आप प्रेमी युगल हैं, प्यार, इश्क और मोहब्बत से जुड़े हुए लोग हैं, तो साल 2018 की शुरुआत में आपको प्यार के मामले में कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि आपको खुद ही नहीं पता है कि आप वाकई में प्यार भी करते हैं और शादी करना चाहते हैं या सिर्फ टाइम पास कर रहे हैं, किसी अट्रैक्शन के भंवरजाल में फंसे हुए हैं, कहीं आप एक तरफा प्यार तो नहीं कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि पार्टनर जो आप चाहते हैं वो उसकी बातों पर आप पूरा विश्वास भी नहीं कर पा रहे हैं, कंफ्यूज हैं। तो ऐसे रिलेशनशिप में ना खुद दुखी हो ना दूसरे को दुखी करें। एक प्यार मोहब्बत से ब्रेकअप होने की संभावनाएं पूरी बन रही है, वो करना चाहिए। लेकिन मई से जुलाई के बीच में अगर आपका ये रिश्ता चलता है तो इस साल के एंड में आप शादी के बंधन में बंध सकते हैं। परिस्थितियों को बेहतर बनाने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। इस साल आपको वही मिलेगा जिसे आप सच्चे दिल से चाहते हैं और वैसी आपने मेहनत की है। मार्च महीने के बाद साथी के साथ आप कुछ यादगार पल भी गुजार पाएंगे। शादीशुदा जातकों के लिए यह साल सुखद रहने वाला है। कोशिश करें कि आप जिससे भी शादी करना चाहते हैं वहां पर आप माता पिता परिवारजनों का आशीर्वाद लिए बगैर काम मत करें। भले ही शादी 2018 में ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि आपके माता पिता ने जो सपने आपके साथ संजोए थे वो आप अपनी दुनिया कहीं और बसाना चाहते हैं और उनके जीते जी सपने चकनाचूर हो जाए। मैं भी ये भी मैं ये भी नहीं कहूँगा कि उनके सपने साकार करने के लिए अपने सपनों को चकनाचूर कर दिया जाए। मिल बैठकर बातचीत करके अपने प्यार को परवान यानी प्यार को मंजिल तक पहुंचाना चाहिए। Best of luck. आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सेहत की। देखिए 2018 सेहत के लिए बहुत चुनौतियों भरा रहेगा। कई बार हॉस्पिटलाइज होना, हॉस्पिटल के लिए खर्चे ज़्यादा होना, चोट दुर्घटना होना, हड्डी टूटना, ऐसी स्थिति बन रही है और ऑपरेशन की भी संभावना यहां पर बन रही है। 7 मार्च से 2 मई तक मंगल की छठे भाव पर दृष्टि होने से तुला राशि वाले लोगों के लिए सेहत के लिए ठीक नहीं रहेगा। सेहत के प्रति आप जो लापरवाही कर रहे हैं, आपको ये समझना चाहिए कि सेहत से बढ़कर दुनिया में और कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर रुपए की तकलीफ है, सेहत अच्छी हुई तो रुपया फिर कमा लेंगे, और रुपया खूब है तो सेहत नहीं ला सकते आप। कोई ज़रूरी नहीं कि बड़े हॉस्पिटल में जाने से सब लोग ठीक ही होते हैं। खान पान की आदतों पर विशेष ख्याल रखना होगा। मिर्च, मसाला, तेल, घी, ये सभी लोग कहते हैं ये मत खाइए, और मैं भी यही कहूँगा कि ये मत खाइए, अच्छा खाइए और स्वस्थ रहने की कोशिश कीजिए, नहीं तो पेट में कभी आ, कई प्रकार की तकलीफों का सामना करना पड़ेगा। कोशिश करें कि नियमित रूप से जैसे हम बाकी सारे काम करते हैं, आधा पौन घंटा नियमित व्यायाम, योग, प्राणायाम, एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए। इससे हम लंबे समय तक जीवन को जी पाएंगे। जिंदा रहना इंपॉर्टेंट नहीं है, जी पाएंगे। तो काम से जब भी समय मिलती है, फुर्सत मिलती है, ये जरूर करना चाहिए। बढ़ते आगे और बात करते हैं हमारे प्यारे स्टूडेंट्स के बारे में। जो भी तुला राशि के स्टूडेंट्स हैं, 16 जनवरी से 7 मार्च तक मंगल की चौथी दृष्टि फिफ्थ हाउस पर होने से शिक्षा की बात करें तो यह चुनौतियों भरा कहा जाएगा। बेहतर परिणाम के लिए आपको कड़ी मेहनत करने की दरकार होगी। साल की शुरुआत में आपका ध्यान लक्ष्य से भटका रहा है, यानी कोई ऐसा साथी आपको मिल गया जिसकी आप याद में भटके रहते हैं।
हमेशा मोबाइल चेक करते हैं कहीं उनका मैसेज तो नहीं आ गया है। इसलिए अपनी विल पावर को मजबूत करना होगा, अपनी संकल्प शक्ति के साथ आगे बढ़ना होगा कि मुझे अपने करियर पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना है, समय मिलने पर दूसरी चीज़ों में ध्यान देना है, लेकिन अपने आसपास का वातावरण एक डेकोरेट ऐसा करना होगा जो पॉजिटिव हो, ताकि हम डिस्ट्रैक्ट ना हो सकें। एकाग्रता की कमी आपको इस साल ज़रूर नजर आएगी, जिसके लिए आप कोशिश करें कि रोज पंद्रह मिनट के लिए मेडिटेशन करें। ऐसे में आप अपने आप को देखेंगे, ऊर्जावान पाएंगे। इस साल के मार्च से लेकर जुलाई तक आपको नया एडमिशन, सब्जेक्ट चेंज करना, दूसरी कॉलेज में, दूसरे शहर में, अलग विदेश में जाकर पढ़ाई करने के मौके मिलेंगे। माता पिता की माली हालत ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी आपको आशीर्वाद देवताओं के गुरु का ऐसा मिल रहा है जिस वजह से आप अच्छी खासी तरक्की कर पाएंगे, यानी सारे काम आपके हो जाएंगे। बस कंसंट्रेशन की कमी रहेगी और डिस्ट्रैक्शन का अभाव रहेगा। माँ सरस्वती का आराधना जरूर करिएगा। बढ़ते आगे और बात करते हैं हमारे अगले विषय की तरफ कि 2018 में तुला राशि वाले लोगों के लिए कौन सी फ्रेंडशिप वाली राशि रहेगी और कौन सी एनिमी राशि रहेगी। तुला राशि वाले लोगों के लिए तुला, धनु, मकर, कुंभ, मिथुन और कर्क राशि वाले लोगों से आप बिजनेस पार्टनरशिप कर सकते हैं, फ्रेंडशिप कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का ताल्लुक रख सकते हैं, इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। लेकिन वृश्चिक, मीन, मेष, वृषभ, सिंह, कन्या राशि वाले लोगों से दूरी बनाए रखिए। उनसे किसी प्रकार का फाइनेंशियल, बिजनेस और प्रोफेशनली कोई रिश्ता ना रखना चाहिए। बाकी रिश्ते आप रख सकते हैं। 2018 में आपके लिए लकी कलर और लकी जो नंबर है वो नंबर है तीन, पाँच, छः और आठ। वहीं लकी कलर आपके लिए रहेगा ग्रीन, ब्लैक और व्हाइट कलर के साथ साथ थोड़ा सा ग्रे कलर भी आप यूज कर सकते हैं। <clears throat> मैं यहां पर आप लोगों के लिए बड़ी मेहनत करके विशेष सावधानी रखने वाला समय लेकर आया हूं, जिस पर आपको ध्यान रखना होगा। चौदह जनवरी से बारह फरवरी तक समय ठीक नहीं है। सात मार्च से दो मई तक आपके लिए समय ठीक नहीं है। साथ में दो मई से छह नवंबर तक भी आपको ध्यान रखना होगा, क्योंकि अंगारक दोष बन रहा है। वहीं चौदह मई से पंद्रह जून तक एट्थ हाउस में सूर्य डैमेज करेगा आपकी जिंदगी को। लेकिन साथ में भगवान ने आपके लिए खुशी के पल भी दिए हैं, जिसमें एक जनवरी से सोलह जनवरी तक गुरु मंगल का परिजात योग, आपकी राशि में गुरु शुक्र का शंख योग रहेगा एक सितंबर से ग्यारह अक्टूबर तक। वहीं एक सितंबर से इकतीस दिसंबर तक आपकी राशि में स्वग्रही शुक्र मालव योग खुशी के पल देने जा रहे हैं। सफलता के चमत्कारिक उपायों में मैं आपको एक विशेष उपाय बताने जा रहा हूं जो जरूर करना चाहिए। सफेद चंदन की माला से ओम शुम शुक्राय नमः मंत्र के चौसठ हजार जाप करके उसे सिद्ध करना है। शुक्रवार का व्रत, दुर्गा सप्तशती का पाठ करना, दोनों नवरात्रा तथा गुप्त नवरात्रा में व्रत आदि करना, शुक्र यंत्र की विधिवत पूजा और सफेद वस्त्र में सफेद पुष्प लेकर अपनी कुल देवी को अर्पण करें। सफेद वस्तु जैसे चावल, दूध, दही, घृत जो भी आपको मिल सके उसका दान करना चाहिए।
यहां पर मैं आपको सफलता के लिए एक सूत्र बताने जा रहा हूं। यह 21वीं सदी का युग है। इसमें कल का काम आज और आज का काम अभी करने के मन में प्रवृत्ति का संकल्प लेना है। काम को टालिए मत, कर्मशील रहिए, तभी आप दूसरों से कंपीट कर पाएंगे और अपने अंदर विद्यमान आज का काम कल पर टालने वाली प्रवृत्ति से बाहर निकालकर आप एक नया जीवन प्राप्त कर सकते हैं। साल 2018 में अपनी इस बुरी आदत को हमेशा हमेशा के लिए समाप्त करने का आपको संकल्प लेना चाहिए। मेरा आशीर्वाद, शुभकामनाएं आपके साथ हैं। आज के लिए बस इतना ही। मुझे यहीं बिना विराम दीजिए अपनी वाणी को। नमस्कार।
क्या आपको गुरुदेव suresh shrimali जी से मिलने का समय चाहिए? क्या आप वर वधु की कुंडली का मिलान करवाना चाहते हैं या फिर suresh shrimali जी से फोन पर संपर्क कर अपनी समस्या का समाधान प्राप्त करना चाहते हैं? साथ ही श्रीमाली जी की यात्राओं एवं उनके प्रवास की संपूर्ण जानकारी चाहते हैं तथा गुरुदेव द्वारा बताई गई सभी तरह की साधनाओं तथा पूजन सामग्रियों की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं।
आज को कल से मिलाती है कुंडली, आज ही कल का हाल बताती है कुंडली। जब अथक परिश्रम के पश्चात भी बना रहे अभाव, परेशानियां और बाधाएं बदले आपका स्वभाव। अपनी भावी समस्याओं को समय पूर्व ही जान जाएंगे, ना केवल जानेंगे पर समाधान भी पाएंगे। तब कुंडली बनवाकर इन सभी से निजात पाएं। कौन मित्र है और कौन है शत्रु? जीवन साथी में ढूंढते हो प्रेम या प्रेम में ढूंढते हो जीवन साथी? शिक्षा, करियर, नौकरी हो या व्यवसाय, पद उपलब्धि और कैसे मिलेगा सम्मान। कुंडली भविष्य का प्रवेश द्वार है और समस्याओं के समाधान का आधार है कुंडली। आपके भविष्य का दर्पण है कुंडली। समाधानों के द्वारा दुखों का अर्पण है कुंडली। जन्म कुंडली में शरीर के सभी अंगों का विचार तथा उनमें होने वाले रोग या विकारों का विचार कुंडली के भिन्न-भिन्न भावों से किया जाता है। आप में सभी प्रतिभाएं विद्यमान हैं, फिर भी आप असफल क्यों हो रहे हैं? इन सभी बातों के बारे में जानने के लिए आप भी जरूर करवाएं कुंडली विश्लेषण। गुरुदेव suresh shrimali जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
25 नवंबर, 20 दिसंबर, दिल्ली 65420685, 64544625, 26 नवंबर, 15 दिसंबर, 24 दिसंबर, मुंबई 9324272446, 93223776 Zero. दो व तीन दिसंबर कोलकाता nine eight three one six zero two five one two. बाईस व तेईस दिसंबर दुबई nine seven one five zero eight two eight three zero two four. पच्चीस दिसंबर Nagpur nine three seven one zero seven three four eight seven. सत्ताईस नवंबर इंदौर, चार दिसंबर जमशेदपुर, आठ दिसंबर सूरत, नौ दिसंबर बड़ौदा, दस दिसंबर अहमदाबाद, सोलह दिसंबर बेंगलोर, सत्रह दिसंबर हैदराबाद, इक्कीस दिसंबर गुड़गांव। 0291-519-0000, 9314728165।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-519-0000, 2432625, 98290 26625, 8955896625। Email info at the rate graho ka khel dot com dot I N. Website W W W dot graho ka khel dot com dot I N.